September 2023 planets को telescope के ज़रिए स्काई में वॉच करने के लिए बेस्ट मंथ है, क्योंकि इस मंथ स्काई में कई ऐसे एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट अकर होने वाले हैं। तो आइए आज डिस्कस करते हैं ऐसे ही सरप्राइजिंग इवेंट्स के बारे में। नंबर वन, फोर्थ September को मून जुपिटर प्लैनेट के सबसे नियरेस्ट होगा। नंबर टू, नाइन्थ September को परसीड मिटियोर शावर यानी सितारों की बारिश अपने पीक पर होगी, जिसे मध्य रात्रि के बाद आकाश में देखा जा सकता है। नंबर थ्री, थर्टीन September को मून एंड मर्क्यूरी के बीच कंजक्शन की स्थिति बनेगी, जिसमें ये दोनों स्काई में एक सीध में दिखाई देंगे। नंबर फोर, फिफ्टींथ September को स्काई में न्यू मून की स्थिति दिखाई देगी, क्योंकि इस दिन चंद्रमा अपने नए चरण में प्रवेश करेगा। नंबर फाइव, एटीन्थ September को वीनस प्लैनेट अपनी ग्रेटेस्ट ब्राइटनेस के साथ अपीयर होगा। इसका मुख्य कारण ये है कि ये मॉर्निंग स्टार, जिसे हम सुबह का तारा भी कहते हैं, ये हमारे ग्रह के बहुत करीब पहुंच गया है और क्योंकि ये सूर्य की अधिकतम रोशनी को वापस हम पर प्रतिबिंबित करता है, इसलिए ये आसमान में अत्यधिक चमकीला दिखाई देगा। नंबर सिक्स, नाइनटीन September को नेपच्यून प्लैनेट अर्थ से लीस्ट डिस्टेंस यानी 240 लाइट मिनट्स या 28.9 Astronomical यूनिट दूर होगा और सबसे चमकीला दिखाई देगा, जिसे telescope के जरिए स्काई में आसानी से देखा जा सकता है। नंबर सेवन, ट्वेंटी सेकेंड September को सूर्योदय के पहले मर्क्यूरी प्लैनेट सन से अपने हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर कुछ ही देर के लिए स्काई में विजिबल होगा। नंबर एट, ट्वेंटी थर्ड September को सन के इक्वेटर पर सीधा चमकने की वजह से ऑटोमनल इक्विनॉक्स या शरद विषुव की स्थिति रहेगी, जिसकी वजह से पूरे विश्व में दिन और रात की लंबाई बराबर होती है। नंबर नाइन, सेवेंटी ईयर के बाद ट्वेंटी सिक्स्थ September को जुपिटर प्लैनेट अर्थ के सबसे नियरेस्ट होगा। अगर आपको मेरे वीडियोस नॉलेजेबल लगते हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ बताएं, इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.